Hello students, welcome to the channel zero to one. तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Decimal Fractions. अब यार अगर आपने decimals और fractions ये दोनों टॉपिक्स पढ़े हैं तो हो सकता है कि आपको Decimal Fractions पढ़ाया गया हो। अब हो सकता है, मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैक्सिमम जगह पे ये टॉपिक कवर नहीं किया जा सकता किया जाता है, ठीक है। तो मैं इस टॉपिक को इसलिए कवर कर रहा हूँ क्योंकि यार इसकी इंपॉर्टेंस है, ठीक है। ये लिंकेज का काम करता है decimals और fractions टॉपिक्स के बीच में। तो हम लोग fractions तो पढ़ चुके हैं, अब हमें आगे पढ़ना है decimals, ठीक है। तो ये टॉपिक जैसा कि मैंने कहा ये लिंकेज का काम करता है decimals और fractions के बीच में, इसलिए मैं आज आपको ये पढ़ाने वाला हूँ। तो जिनको Decimal Fractions पता है तो अच्छी बात है, पर मैक्सिमम लोगों को नहीं पता होता है, तो उनके मन में यही सवाल आएगा कि सर ये Decimal Fractions होता क्या है, मतलब what are decimal fractions. तो इस सवाल का जवाब हम देखेंगे, पर उससे पहले आपको कुछ सिचुएशंस दिखाते हैं। तो सिचुएशन देखो, when we count things we get whole number values। मतलब हम कुछ चीजें जब काउंट करते हैं तो हमें क्या मिलता है, होल नंबर वैल्यूज मिलती हैं। सपोज एग्जांपल देखो, मेरे घर में तीन बाइक हैं, तो मैं उनको काउंट करूंगा वन टू थ्री, तो मुझे थ्री जो नंबर मिला वो एक होल नंबर मिला काउंटिंग के दौरान। एक और एग्जांपल लेते हैं, मान लो मेरे घर में दस पेड़ लगे हैं, ठीक है, तो मैं उनको काउंट करूंगा one two three four five up to ten, तो उस काउंटिंग के दौरान भी मुझे टेन मिला और वो एक होल नंबर मिला। पर ये जरूरी नहीं है कि हर बार हमें होल नंबर ही मिले, कुछ सिचुएशंस ऐसी हो सकती हैं जहाँ पे होल नंबर ना मिले। तो यही लाइन यहाँ पे लिखी है, but it is not so in other situations like the following. मतलब इन दो सिचुएशन की बात हो रही है और सिर्फ इन दो सिचुएशंस की ही नहीं, ऐसी तमाम सिचुएशन पैदा हो सकती हैं। यहाँ पे बस दो एग्जांपल के तौर पर ली गई हैं, ठीक है। तो पहली सिचुएशन में एक बैग दिखाया गया है शुगर का, शक्कर का, तो उसके बारे में कुछ लिखा है, this bag of sugar weigh six point five kilograms. हमने क्या पढ़ा इसको, सिक्स पॉइंट फाइव किलोग्राम्स, तो यही लिखा है, यू से सिक्स पॉइंट फाइव किलोस। अभी जो ये सिक्स पॉइंट फाइव है वो होल नंबर नहीं है, ठीक है। दूसरी कंडीशन पे आते हैं, दूसरी सिचुएशन पे आते हैं, उसेन बोल्ट का एग्जांपल है। यहाँ पे कुछ इनके वर्ल्ड रिकॉर्ड की बात कर रहे हैं, तो क्या लिखा है देखो, you say the world record for hundred metre race is nine point five eight seconds, that is nine point five eight. अब जो यहाँ पे नंबर मिला नाइन पॉइंट फाइव एट, वो भी होल नंबर नहीं है, ठीक है। तो अब देखो इससे रिलेटेड कुछ चीज यहाँ पे बताई गई है। तो यहाँ पे क्या है, measurements like these are not whole numbers, six point five and nine point five eight are decimal numbers. देखो हम पहले काउंट कर रहे थे बाइक और ट्रीज को, तब हमें होल नंबर वैल्यूज मिलती थी, लेकिन जब हमने इस शुगर की जो बैग थी उसका वेट नापा तो हमें मिला सिक्स पॉइंट फाइव किलोग्राम। जब हमने उसेन बोल्ट का रिकॉर्ड की टाइमिंग देखी तो वो मिली nine point five eight seconds. मतलब ये जो नंबर थे वो होल नंबर नहीं थे, ये जो नंबर है वो decimal नंबर है। अब ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ यहाँ पे कि ये Decimal Fractions हैं उन्हीं से decimal नंबर्स की उत्पत्ति हुई है, ठीक है। मतलब ये जो decimals का कंसेप्ट आया है वो कहीं ना कहीं फ्रैक्शन से ही आया है, ठीक है। और fractions कौन से वाले, decimal फ्रैक्शन, ठीक है। तो I hope कि आपको थोड़ा थोड़ा क्लियर हो रहा होगा कि पहले हम पढ़ते हैं fractions को, उसके बाद हमको पढ़ने को बोला जाता है Decimal Fractions. उन्हीं decimal fractions का जो आउटपुट होता है वो होते हैं decimal नंबर्स या फिर decimals, जिनको हम आगे पढ़ेंगे। तो जैसा कि मैंने बोला था कि ये लिंक का काम कर रहा है decimal और decimal decimals और fractions के बीच।
ठीक है, तो अब देखते हैं decimal fractions की डेफिनेशन। तो इनकी डेफिनेशन कहती है those fractions in which the denominator is a power of ten such as ten, hundred, hundred होता है टेन की पावर टू और टेन तो आपको पता ही है टेन की पावर वन, सिमिलरली थाउजेंड मतलब टेन की power three etcetera are called decimal fraction. मतलब ऐसे fractions जिनके डिनोमिनेटर में क्या हो, टेन की पावर का कोई नंबर हो, लाइक टेन हो सकता है, हंड्रेड हो सकता है, थाउजेंड हो सकता है, टेन थाउजेंड हो सकता है, तो ऐसे fractions को हम क्या कहेंगे, decimal fractions. और उनकी जब हम वैल्यू निकालेंगे तो वो हमें मिलेगी कौन सी वैल्यू, वो मिलेगी हमें decimal नंबर, यानी कि decimal वैल्यूज मिलेंगी। ठीक है, तो एग्जांपल देखो one by ten, three by ten, seventeen by ten, one by hundred, fifty three by hundred, ten upon thousand. तो ये सभी जो वैल्यूज हैं या ये सभी fractions हैं वो क्या हैं, वो decimal fractions. ठीक है, तो अब देखो ये कैसे हमको decimals में जंप करवाते हैं। ठीक है, तो do you remember, क्या आपको पता है, क्या आपको याद है ये चीज़ जो मैंने आपको decimals के टाइम पे बताई थी? The fraction two by three is read as two thirds. जो फ्रैक्शन टू बाई थ्री है उसको हम क्या पढ़ते हैं, टू थर्ड्स पढ़ते हैं। Similarly the fraction one by ten is read as one tenth. तो जो वन बाई टेन है उसको हम वन टेंथ पढ़ेंगे और जो वन टेंथ है उसको हम लिखते हैं जीरो पॉइंट वन। तो ये सब तो मैं आपको बता ही चुका हूँ कि ये जो पॉइंट है उसको हम decimal पॉइंट या फिर दशमलव कहते हैं। तो ये लिखा है note, dot written immediately to the right of units place is called decimal point. ठीक है, तो सिमिलरली जैसे कि हमने वन बाई टेन को जीरो पॉइंट वन लिखा, वैसे थ्री बाई टेन को जीरो पॉइंट थ्री लिख सकते हैं, सेवनटीन बाई टेन को वन पॉइंट सेवन लिख सकते हैं, वन बाई हंड्रेड को जीरो पॉइंट जीरो वन लिख सकते हैं, फिफ्टी थ्री अपॉन थाउजेंड को zero point zero five three लिख सकते हैं। अब ये चीज़ें मैंने कैसे लिखी हैं वो आपको अच्छे से पता चलेंगे जब हम decimals पढ़ रहे होंगे। अभी के लिए आप इतना समझ लो कि जितने नीचे जीरो हों, मतलब अगर टेन है तो decimal के बाद एक नंबर होगा, अगर हंड्रेड है तो decimal के बाद दो नंबर होंगे यानी दो डिजिट्स होंगे, अगर नीचे तीन जीरो होंगे, थाउजेंड है तो decimal के बाद थ्री डिजिट्स होंगे। हमें कुछ इस तरीके से decimal को एडजस्ट करना पड़ता है। ठीक है, तो यार आज के वीडियो में कंसेप्ट के मामले में इतनी ही चीज़ें थी। मतलब हमने सबसे पहले decimal fractions को देखा। तो decimal fractions क्या है, वो fractions जिनका जो डिनोमिनेटर है वो क्या हो, टेन की पावर में कुछ हो। ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज हमने ये देखी कि decimal fractions की जो वैल्यूज होती हैं अगर हम उनको निकालते हैं तो वो हमें decimal नंबर्स देती हैं, decimal नंबर्स यानी कि decimals. ठीक है, दूसरी चीज ये देखी। तीसरी चीज ये देखी कि हर काउंटिंग होल नंबर में आए ये जरूरी नहीं, कुछ काउंटिंग्स decimal नंबर्स में भी आती हैं। ठीक है, तो ये तीन चीजें देखी। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा कि decimal fractions क्या है और ये decimal और fractions दो अलग अलग टॉपिक्स को किस तरीके से लिंक करती है। और एक चीज और समझ में आई होगी अगर आपने अच्छे से समझा है तो वो ये चीज़ है कि जो decimals हैं वो कुछ और नहीं बल्कि fractions से ही जन्मे हैं। ठीक है, तो यार अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो, आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छा लगा हो, रिलेशन अच्छा लगा हो decimal और fractions के बीच का, तो वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना। और आगे हम fractions भी कवर कर रहे होंगे साइड बाई साइड, जो टॉपिक्स बचे हैं पर हम decimals स्टार्ट कर रहे हैं, तो इसलिए हमने decimal fractions को पढ़ा। अगर चैनल सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो जरूर कर लो, क्योंकि हम आगे और टॉपिक्स को कवर करेंगे decimals के। तो यार आज के भी इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much for watching this video.